नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Disha agriculture academy पर। आज के वीडियो में हम जो स्टडी करने वाले हैं BPSC बिहार एग्रीकल्चर ऑफिसर की जो वैकेंसी आई, BLOCK AGRICULTURE OFFICER और SDAO की वैकेंसी आई, सीनियर डिविजनल एग्रीकल्चर ऑफिसर, उसके लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट क्लास लेके आए हैं। इस वीडियो में चर्चा करेंगे हम को पूरे के पूरे पचास क्वेश्चंस पर, जो कि फ्रूट एंड वेजिटेबल प्रिजर्वेशन के क्वेश्चंस हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। यकीन मानिए यहाँ से एक से दो क्वेश्चंस आपके एग्जाम में पक्का मिल जाएंगे, इसलिए वीडियो को आपको एंड तक देखना है। कंटिन्यू करते हैं क्लास को, पढ़ते हैं क्वेश्चंस को। सो गाइज, हमारा पहला क्वेश्चंस क्या है? फल एवं शाकोत्पादन में विश्व में भारत का कौन सा स्थान है? यानी फल और सब्जियों के उत्पादन में जो भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? तो प्यारे बच्चों, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी, यानी द्वितीय है। तो फिर पहले स्थान पर कौन सा देश आता है बच्चों? तो आता मेरे भाई चीन। यानी फल और सब्जियों के उत्पादन में पहली रैंक किसकी है? चीन की है, और भारत की रैंक दूसरी है। क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं क्या है। एफ पी ओ, यानी एफ है P O, F P O का पूरा नाम पहले क्या होता है? Food product order. पूरा नाम क्या होता है बच्चों? Food product order, food product order. और ये कब आया था? तो ये आया था उन्नीस सौ पचपन में, यानी ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, अपीडा का मुख्यालय कहाँ स्थित है? जो अपीडा है इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे स्थित है? नई दिल्ली, गुड़गांव, मैसूर या बंगलौर? प्यारे बच्चों, अपीडा का जो मुख्यालय स्थित है वो है नई दिल्ली में। इसके अतिरिक्त मैसूर में किसका मुख्यालय स्थित है? मैसूर में मुख्यालय जो स्थित है वो C F T R I, यानी C F T R I का मुख्यालय कहाँ पे है? मैसूर में है। C F T R I का पूरा नाम होता है central food technological research institute. और बंगलौर में किसका मुख्यालय स्थित है? आई I H R, यानी Indian institute of horticulture research, इसका मुख्यालय बंगलौर में स्थित है। और एक संस्थान है N H B, N H B national horticulture board, इसका मुख्यालय गुड़गांव हरियाणा में है। ठीक है, तो इसका ऑप्शन नंबर ए राइट था। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर चार की तरफ।
किसने बताया कि सूक्ष्म जीव खाद्य पदार्थों को खराब करते हैं? तो राइट जवाब है लुइस पास्चर। लुइस पास्चर यहाँ पे करेक्ट उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न, C F T R I कहाँ पे स्थित है? C F T R I कहाँ पे स्थित है? अभी मैंने आपको बताया C F T R I कहाँ पे स्थित है, तो मैसूर में स्थित है। ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर छः, भारत में सबसे पहले परिरक्षण का कारखाना कहाँ पे लगाया गया था? यानी फल और सब्जियों की प्रिजर्वेशन का सबसे पहले जो कारखाना, जो फैक्ट्री लगाई गई थी वो कहाँ पे लगाई गई थी? कोलकाता में। ऑप्शन नंबर कोलकाता राइट हो जाएगा, ए ऑप्शन करेक्ट है। अगला प्रश्न है सात नंबर, फल संरक्षण एवं डिब्बाबंदी संस्थान उत्तर प्रदेश में कहाँ पे स्थित है? यानी fruit preservation and canning institute जो उत्तर प्रदेश में वो कहाँ पे स्थित है? लखनऊ में, ठीक है ना। फल संरक्षण और डिब्बाबंदी संस्थान उत्तर प्रदेश में कहाँ पे स्थित है? लखनऊ में। ऑप्शन डी राइट है। इसके बाद नेक्स्ट, फादर ऑफ कैनिंग के नाम से किसको जानते हैं? कैनिंग के पिता यानी डिब्बाबंदी के पिता किसको कहते हैं? तो निकोलस एपर्ट यहाँ पे राइट उत्तर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन है हमारे सामने, फल एवं शाकों में रंगों का ह्रास किस एंजाइम से होता है? यानी फल और सब्जियों में जो रंग में कमी आती है, कलर में कमी आ जाती है, वो किसके कारण आती है? तो एमाइलेज, जाइमेज या पॉलीफिनॉल फिनॉल ऑक्सीडेज, इनमें से कोई नहीं। Dear student, option number D correct है। पॉलीफिनॉल ऑक्सीडेज, पॉलीफिनॉल ऑक्सीडेज के कारण जो सब्जियां और जो फल हैं उसमें कलर में परिवर्तन आ जाता है, ठीक है ना। अगला प्रश्न, अधिकतम शाकों के हिमीकरण के लिए कितना तापमान उपयुक्त होता है? हिमीकरण का मतलब क्या होता है? किस तापमान पर सब्जियां अच्छे से स्टोर रहती, फ्रीजिंग का टेम्परेचर क्या है? Zero point zero degree centigrade, minus two degree centigrade, सोलह डिग्री सेंटीग्रेड या फिर जीरो से अट्ठारह डिग्री सेंटीग्रेड। काफ़ी परफेक्ट आंसर यहाँ पे डी है, डी बिल्कुल सूटेबल उत्तर इस प्रश्न का है, जीरो से अट्ठारह डिग्री सेंटीग्रेड। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह की तरफ। टमाटर की कैसप के लिए निर्जमीकरण हेतु सबसे अच्छा तापमान कितना होता है? मतलब टमाटर में कैचअप की बनाने के लिए निर्जमीकरण हेतु किस तापमान पर इसको गर्म करते हैं? अस्सी degree, ninety degree, hundred degree, one hundred ten degree. तो हंड्रेड डिग्री यहाँ पे बिल्कुल सटीक उत्तर है, सौ degree centigrade correct option number D right हो जाएगा, ठीक है ना। इसके बाद क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है हमारा, शाखों को शुष्क यानी शाकों को डिहाइड्रेटर में सुखाते समय कितना तापमान रखते हैं? यानी जब शाकों को डिहाइड्रेटर में सुखाया जाता है उस समय टेम्परेचर कितना रखा जाता है, ये प्रश्न है। तो 40 से 50 डिग्री सेंटीग्रेड, 50 से 55, 60 से 66 या 70 से 80। करेक्ट आंसर हो जाएगा 60 से 66 डिग्री, बिल्कुल सटीक उत्तर है। बहुत अच्छा प्रश्न है, बहुत इंपॉर्टेंट है। आगे, जिन उत्पादों को नमक के द्वारा परिरक्षित करते हैं उनमें नमक की मात्रा कितनी रखते हैं? ऐसे उत्पाद जिनको हम नमक के द्वारा प्रिजर्वेटिव करते हैं, प्रिजर्वेशन करते हैं जिनका, उसमें नमक की मात्रा कितने परसेंट तक रखते हैं? तो 15% तक आप नमक को मिला सकते हैं, ठीक है ना। जैसे अगर आप एक किलोग्राम, है ना, एक किलोग्राम कोई उत्पाद है तो एक किलोग्राम उत्पाद को अगर आप प्रिजर्वेशन कर रहे हैं नमक से, तो उसमें जो है 150 ग्राम मात्रा किसकी पड़ेगी? कोई प्रोडक्ट है, 150 ग्राम मात्रा पड़ जाएगी नमक की। तो इस प्रकार से प्रिजर्वेशन इसका किया जाता है। इस प्रकार से आप 15% यूज में लेते हैं बस। आरटीएस पेय पदार्थों में सोडियम बेंजोएट की मात्रा कितनी रखते हैं? 100 पीपीएम। आरटीएस का पूरा नाम भी आपसे पूछ सकता है, तो रेडी टू सर्व होता है, ठीक है। टमाटर केचप में बेंजोइक अम्ल की मात्रा कितने पीपीएम रखते हैं? बहुत इंपॉर्टेंट है ये, 250 पीपीएम करेक्ट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है, डी will be right उत्तर है। आगे चलते हैं। मोल्ड खाद्य पदार्थों में यह विषैले पदार्थ पैदा करता है, तो कौन सा पदार्थ पैदा करेगा विषैला पदार्थ? इसका आंसर हो जाएगा माइकोटॉक्सिन। आगे है 17 नंबर, आलू के शीत भंडारण हेतु तापमान कितना चाहिए? कोल्ड स्टोर में जब आलू को स्टोरेज किया जाता है उस समय तापमान कितना दिया जाता है? 3 डिग्री सेंटीग्रेड के आसपास। ऑप्शन ये परफेक्ट है, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। पके केला को भंडारित करने के लिए उपयुक्त तापमान कितना चाहिए? तो केला को भंडारित करने के लिए लगभग 11 डिग्री सेंटीग्रेड तापमान की आवश्यकता होती है। तीन हमेशा क्वेश्चंस भंडारण से आते हैं, एक आलू के भंडारण का तापमान पूछता है, एक केला के भंडारण का तापमान पूछता है बच्चों, और जो है एक हमारा पूछेगा आलू केला के बाद आम का पूछता है। तो आम का क्या है आंसर देख लेते हैं अपन लोग। आम के भंडारण हेतु तापमान कितना रखा जाता है मेरे भाई? 0 डिग्री सेंटीग्रेड, 1 डिग्री सेंटीग्रेड, 3 डिग्री सेंटीग्रेड के आसपास या 7 डिग्री सेंटीग्रेड।
बताएं इस प्रश्न का राइट उत्तर क्या होगा? तो इसका प्रश्न भी आपको आंसर देख लेना, फिलहाल इतना तीन डिग्री के आसपास तो नहीं होना चाहिए, फिलहाल ये डाउट है, इसे आप देख लेंगे, ठीक है ना। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आड़ू या खुबानी के फलों की लाई पीलिंग के लिए कितने प्रतिशत सांद्रता के कास्टिक सोडा का प्रयोग करते हैं? सबसे पहले प्रश्न ये पूछेगा कि लाई पीलिंग की जो क्रिया किसमें करी जाती है, तो ये फलों में की जाती है। आड़ू और खुबानी क्या एक प्रकार के फल हैं। इसमें करने के लिए जो कास्टिक सोडा होता है उसकी सांद्रता कितनी लेते हैं, तो आठ परसेंट तक लेते हैं। कितनी सांद्रता लेते हैं भैया? आठ प्रतिशत लेते हैं, ठीक है। आगे, शाकों की डिब्बाबंदी में इतने नमक का घोल प्रयोग करते हैं। अगर किसी सब्जी का आप कैनिंग कर रहे हैं तो उसमें नमक की मात्रा कितने प्रतिशत आप यूज लेते हैं, तो एक से तीन परसेंट। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसे आपको याद कर लेना चाहिए। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू की तरफ। लीची फलों की डिब्बाबंदी में जो शक्कर का घोल भरा जाता है उसकी सांद्रता क्या होता है? अगर आप डिब्बाबंदी कर रहे हैं किसकी? लीची की, तो प्यारे बच्चों उसमें जो शर्करा का सॉल्यूशन है, जो शर्करा का घोल है, उसकी सांद्रता कितनी लेते हैं, तो चालीस डिग्री ब्रिक्स लेते हैं, ठीक है ना। ऑप्शन सी करेक्ट है। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर तेईस की तरफ। अचार के परीक्षण में किसका प्रयोग करते हैं? अगर आप अचार का परीक्षण कर रहे हैं तो किसका प्रयोग करेंगे आप? नमक, सिरका, तेल। हम सभी लोग जानते हैं, जैसे हमारे घर में आम का अचार बनाया जाए तो उसमें किन किन चीज़ों की आवश्यकता होती है। एक तो तेल की आवश्यकता पड़ेगी, एक तो सिरका की आवश्यकता पड़ेगी, एक तो नमक की आवश्यकता पड़ेगी। तो इस हिसाब से डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की तरफ। प्याज के अचार में परिरक्षक के रूप में किसका यूज करते हैं बच्चों? तो एसिटिक एसिड का यूज करते हैं। ऑप्शन नंबर यहाँ पे राइट हो जाएगा सी। आगे प्रश्न देखेंगे, टमाटर के सॉस में इतने प्रतिशत कुल ठोस होना चाहिए, यानी क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव का जवाब क्या करेक्ट होगा? पच्चीस परसेंट। जैसे आप टोमेटो सॉस बना रहे हैं, टोमेटो सॉस बना रहे हैं, उसमें जो टी एस एस की मात्रा है वो कितनी यूज में ली जाती है बच्चों? पच्चीस परसेंट। मतलब इतना जो टमाटर सॉस जिसका आप बना रहे हैं, सॉस में टी एस एस पच्चीस परसेंट तक उसकी ब्रिक्स रीडिंग होनी चाहिए। तो ऑप्शन डी करेक्ट है। काली गर्दन एक समस्या किसकी है? टमाटर सॉस की, ठीक है ना। टमाटर सॉस करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे, फल उत्पाद आदेश, यानी इसी को क्या बोलते हैं? इसी को बोलते हैं एफ एफ ई ओ। और ये कब पारित हुआ था अधिनियम, किस अधिनियम के अकॉर्डिंग है? उन्नीस सौ पचपन के अनुसार। जय में कम से कम कितने परसेंट टी एस एस होना चाहिए? तो अड़सठ परसेंट होना चाहिए। ऑप्शन नंबर करेक्ट हो जाएगा भाई क्या? डी, डी यहाँ पे करेक्ट उत्तर है। जय में अड़सठ प्रतिशत जो क्या है टी एस एस होना चाहिए।
इसी प्रकार अगर आपसे पूछे कि जेली में टीएसएस कितना होना चाहिए जेली में, तो प्यारे बच्चों जेली में पैंसठ प्रतिशत टीएसएस होना चाहिए। ये दोनों प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट हैं। और सबसे बढ़िया जैम किसका बनता है? सेब का बनता है। और सबसे बढ़िया जेली किसकी बनती है, किस फल से? तो अमरूद की जेली बहुत अच्छी बनती है। ये प्रश्न भी आपको याद कर लेने, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है, पूरा वॉच करना। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। डेली क्लासेस आपको BPSC की मिलेंगी एग्रीकल्चर वाले विद्यार्थियों को। तैयार जेली में, तैयार जेली में कितने परसेंट खटास होनी चाहिए, यानी जो भी जेली आपने बना के प्रिपेयर की है उसमें एसिडिटी यानी खटास की मात्रा कितने परसेंट होनी चाहिए? तो zero point seven five percent होनी चाहिए। ऑप्शन सी करेक्ट है। तैयार जेली में भार के अनुसार तैयार जेली का भार प्रयुक्त शर्करा के भार का कितना गुना होता है? यानी जो भी जेली आपने बनाई है, जो भी जेली आपने बनाकर तैयार की है, उसमें क्या शर्करा के भार का कितना गुना होती है? तो ये डेढ़ गुना होती है, ठीक है ना। कितना होती है? डेढ़ गुना होती है। आगे देखेंगे जेल मीटर से क्या मापते हैं मेरे भाई? जेल मीटर से मापते हैं पैक्टिन ग्रेड। पैक्टिन ग्रेड को किससे मापते हैं? जेल मीटर से, ठीक है ना। और जेली के बना, जेली बनाने के लिए फल में किसकी अधिकता होनी चाहिए? पैक्टिन की होनी चाहिए, ठीक है ना। तो ये ध्यान रखना आप। टीएसएस किसके द्वारा मापते हैं? तो रिफ्रैक्टोमीटर के द्वारा। रिफ्रैक्टोमीटर से क्या मापते हैं? टीएसएस। और पैक्टिन ग्रेड को किससे मापते हैं? जेल मीटर से मापते हैं। आगे क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, किसके निर्माण में पैक्टिन की बड़ी भूमिका होती है? तो अभी बताया जेली बनाने के लिए पैक्टिन की अधिकता होनी चाहिए फल में। आगे उबलती जेली के तापमान इतना होने पर एंड पॉइंट माना जाता है, यानी जब जेली को बनाते हैं जो बॉइलिंग पॉइंट होता है जेली का उबलते समय तापमान कितना है ताकि उपयुक्त माना जाए, तो 105 डिग्री सेंटीग्रेड करेक्ट है एंड पॉइंट। जब जेली यानी बनकर तैयार हो, हो जाती है एक तरीके से, तब उसका तापमान कितना होता है? 105 डिग्री सेंटीग्रेड होता है। तब समझना चाहिए कि जेली अच्छे से पक गई है, ठीक है। आगे मार्मालेड को किससे तैयार किया जाता है? तो सिट्रस फल यानी नींबू वर्गीय फलों से मार्मालेड को तैयार किया जाता है। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स की तरफ।
आरटीएस में रस की प्रतिशत मात्रा होती है। आरटीएस का मतलब रेडी टू सर्व, तो इसमें रस कितना होता है? टेन परसेंट होता है। आगे है नेक्टर में टीएसएस की मात्रा कितनी होती है मेरे भाई? तो पंद्रह परसेंट होती है, यानी जो नेक्टर है उसमें पंद्रह परसेंट क्या होता है? टीएसएस होता है, ठीक है ना। इसी प्रकार जो शरबत होता है उसमें टीएसएस कितना होता है? सिक्सटी फाइव परसेंट। शरबत में टीएसएस की मात्रा सर्वाधिक होती है सिक्सटी फाइव परसेंट। आगे कार्डियल के लिए सबसे उपयुक्त फल कौन सा? नींबू, ठीक है ना। नींबू से क्या बनता है बढ़िया? एक तो कार्डियल बढ़िया बनेगा। नींबू से क्या क्या बढ़िया बनता है? एक तो कार्डियल और दूसरा मार्मालेड। ये दोनों प्रोडक्ट जो है नींबू से बनाए जाते हैं, नींबू वर्गीय फलों से, ठीक है। आगे कैंडी सबसे उपयुक्त फल कौन सा मेरे भाई? आंवला। आंवला उपयुक्त फल है कैंडी बनाने के लिए। और दूसरी बात बता दें आपको, कैंडी जो है बेर से भी बनाई जाती है, तो आंवला और बेर यहाँ पे राइट उत्तर हो जाएंगे। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। कार्बोनीकरण किया जाता है, जो कार्बोनेशन की प्रोसेस है वो किन की करी जाती है? जो भी पेय पदार्थ होते हैं, ठीक है ना, पेय पदार्थ होते हैं उसमें कार्बोनीकरण की क्रिया की जाती है। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू की तरफ। फालसा स्क्वैश का परीक्षण करते हैं, यानी जो फालसा स्क्वैश है इसका परीक्षण किसके द्वारा करते हैं? तो सोडियम बेंजोएट से करते हैं, ऑप्शन ए करेक्ट है। आम के तैयार एक लीटर स्क्वैश में कितना पोटेशियम मेटाबाइसल्फाइड का यूज करते हैं? तो 600 मिलीग्राम मात्रा करेक्ट आंसर है, ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट, मुरब्बा में कुल घुलनशील ठोस इतने प्रतिशत होता है? तो मुरब्बा में कुल घुलनशील ठोस की मात्रा सेवेंटी परसेंट होती है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बहुत अच्छा प्रश्न है। मुरब्बा में कुल घुलनशील ठोस की मात्रा कितनी बच्चों? सत्तर परसेंट होती है, ठीक है ना। साकों में किसका प्रयोग मुरब्बा बनाने में किया जाता है? तो पेठा का किया जाता है। जो साख होती है, साख उसमें मुरब्बा बनाने में किसका प्रयोग करते हैं बच्चों? पेठा का। साखों में मुरब्बा किसका सर्वाधिक, यानी ध्यान कर लो एक बार अच्छे से आप लोग, साकों में जो है मुरब्बा बनाने के लिए सबसे उपयुक्त साख कौन सी है? पेठा होती है। अगर हमसे पूछे फलों में सबसे उपयुक्त कौन है मुरब्बा बनाने के लिए, तो आंसर हो जाएगा आंवला। तो आंसर क्या हो जाएगा? आंवला। साखों में तो सबसे ज़्यादा प्रयोग में लिया जाता है पेठा, लेकिन फलों में सर्वाधिक यूज करते हैं मुरब्बा बनाने में आंवला का, ठीक है ना। आगे चलते हैं, जेली के निर्माण में कम से कम कितने परसेंट फल का रस होना चाहिए? तो प्यारे भाई पैंतालीस परसेंट। जेली के निर्माण के लिए जो है फल का रस होना चाहिए पैंतालीस परसेंट होना चाहिए। सैद्धांतिक रूप से सौ ग्राम शर्करा इतने ग्राम एसिटिक एसिड प्राप्त होता है।
सौ ग्राम शर्करा से कितने ग्राम एसिटिक एसिड प्राप्त होगा? सत्तर पॉइंट वन प्रतिशत। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसे आप याद कर लें। सत्तर पॉइंट वन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, यानी सत्तर ग्राम के आसपास। आगे, श्वसनशीलता के आधार पर, श्वसनशीलता के आधार पर कौन सा शाक न्यून क्रियाशीलता वाला है? तो जो ऑप्शन दिए गए हैं जैसे खरबूजा है, मटर है, गाजर है, तो प्याज में न्यून क्रियाशीलता पाई जाती है, ठीक है ना। आगे क्वेश्चन पचास नंबर, इनमें से कौन एक खमीर यानी ईस्ट नहीं है? चार ऑप्शन गिवन है, कैंडिडा, पेसिया, हेनसेतुला, एस्परजिलस। तो प्यारे बच्चों जो एस्परजिलस है ये क्या है? एस्परजिलस एक कवक होता है, ठीक है ना। एस्परजिलस क्या है? एस्परजिलस एक कवक होता है। तो ये थी एक छोटी सी प्यारी सी क्लास। उम्मीद करता हूँ वीडियो बहुत हेल्पफुल रहेगी आप सभी के लिए। भाई मैं अगेन रिक्वेस्ट करूँगा, डेली आपको क्लासेस मिलेंगी, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और ऐसे ही हम जो है टॉपिक बाय टॉपिक, जैसे आज प्रिजर्वेशन क्वेश्चन लाए, कल HORTICULTURE के लाएंगे, फिर वेजिटेबल के लाएंगे, फिर AGRONOMY के लाएंगे, फिर ENTOMOLOGY के लाएंगे। इस प्रकार से सारे सब्जेक्ट की आपको पचास पचास क्वेश्चन के हिसाब से आपको क्लासेस प्रोवाइड करते रहेंगे। आशा करता हूँ वीडियो अच्छी लगी होगी। Thanks for watching.